तो जो हीट टॉर्च गन से निकलती है, वह फ्लेम के फॉर्म में होती है और उसी फ्लेम को तीन कैटेगरी में क्लासिफाइड किया गया है। पहला है न्यूट्रल फ्लेम। तो जो टॉर्च है, उसमें ऑक्सीजन एंड एसिटिलीन से जो हीट प्रोड्यूस होती है, वह एक फ्लेम के फॉर्म में होती है। अब यह फ्लेम का टेम्परेचर बहुत हाई होता है और वह टेम्परेचर डिपेंड होता है ऑक्सीजन एंड एसिटिलीन के सप्लाई पर। यानी कितना आप ऑक्सीजन और कितना आप एसिटिलीन सप्लाई करोगे, उसी पर यह फ्लेम का टेम्परेचर भी डिपेंड होता है। तो इस न्यूट्रल फ्लेम में oxygen and acetylene equal amount में कंबाइन होते हैं और कुछ हमें ऐसी फ्लेम मिलती है। यानी न्यूट्रल फ्लेम में जो भी ऑक्सीजन एंड एसिटिलीन का परसेंटेज है, वह इक्वल होगा। तो न्यूट्रल फ्लेम में जो इनर कोन है, उसका टेम्परेचर लगभग 3260 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है एंड आउटर कोन का टेम्परेचर लगभग 1250 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। तो इसको न्यूट्रल फ्लेम इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें कोई भी गैसेस में केमिकल चेंज नहीं होता है, जिसकी वजह से वह मेटल को ऑक्सीडाइज या फिर कार्बुराइज नहीं करता। नेक्स्ट फ्लेम है ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम। तो जैसे नाम सजेस्ट करता है, यह फ्लेम ज़्यादा ऑक्सीजन के सप्लाई से प्रोड्यूस होती है। इसकी जो इनर वाइट कोन है, वह न्यूट्रल फ्लेम से ज़्यादा ब्राइट एंड ब्लू होती है और साथ ही में ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम का जो टेम्परेचर है, वह लगभग 3480 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। इस फ्लेम से स्टील को वेल्ड नहीं किया जा सकता, सिर्फ यह इसका एडवांटेज है, लेकिन आप फेरस मटेरियल को जो वेल्डिंग है वह कर सकते हैं। एंड थर्ड फ्लेम है कार्बराइजिंग फ्लेम। इस फ्लेम में ऑक्सीजन का सप्लाई कम होता है और ऑब्वियसली एसिटिलीन का सप्लाई ज़्यादा होता है और इस फ्लेम का टेम्परेचर लगभग 2740 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। तो इस तरह से तीनों की तीनों फ्लेम को क्लासिफाइड किया गया है और इन्हीं फ्लेम के हेल्प से ही यानी हम जो GAS WELDING से फ्लेम प्रोड्यूस करेंगे उससे ही हम वर्क पीस को ज्वाइन कर सकते हैं। तो GAS WELDING जो है वह बहुत ही एफिशिएंट वेल्डिंग है as compare to the arc welding. तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको यह GAS WELDING का कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अगर अच्छा लगा है आपको यह वीडियो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.